Hello everyone, my name is Megha Goyal and I welcome you all on my channel. My channel Divine Souls talk about this solution of your life. आप सभी को मेरा आत्मा नमस्ते. कमें सेक्षन में आत्मा नमस्ते जरूर लिखेगा. पिशली वीडियो में मैंने आप से बात करी थी जिसमें मैंने आपको बताया था धनू राशिफल 2022 के बारे में. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को जरूर देखेगा. आज मैं बात करने वाली हूँ मकर राशिफल 2022 के बारे में. तो आईए जानते हैं वैदिक ज्योतिशास की गरना और चंद राशि के अधार पर मकर भविश्यफल में आपके लिए 2022 के लिए आपका व्यपार, नौकरी, शिक्षा, प्रेम, जीवन, स्वास्थे और आर्थिव सिती के महतपून पहलूं के बारे में. मकर राशी के जातक अपनी महनत और लगन के बल पर कई उपलब्धियां हासिल करने में सफल रह सकते हैं. हाला कि आपके उपर कार्रे के बोज की अधिक्ता होने की आशंका है, लेकिन भविश्य में आपको इससे लाव मिलने की प्रभल संभावना है. इस वर्ष नीजी वा पेशेवरी जीवन में तरक्की के कई मौके आपको मिल सकते हैं. आप इस वर्ष एक कान धोकर अपने कार्रे में निखार लाने के लिए नई चीजों को सीखने में सफल रहेंगे. आप इस वर्ष महसूस कर सकते हैं कि आप पहले की तुल्ला में अपने कार्रे को लेकर आप बहुत ही महनती होंगे आईए बात करते हैं मकर पारवारिक राशीफल 2022 के बारे में साल की शुरुवात में पारवारिक जीवन में परिशानियां देखने को मिल सकती हैं इस दोरान आपकी माता के स्वास में भी आपको थोड़ा सा गिरावट देखने को मिलेगी ऐसे में आपको भी मासिक चिंताए परिशान करेंगी इस कारण घर का बातवरन भी थोड़ा सा ज इसके इलावा साल की शुरुवाती महीने में मंगल की आपके चतुर्थ भाव पर दृष्टी होने के कारण आपके उपर थोड़ा सा नेगिटिव इमोशन्स भी हावी होंगे इस दोरान आपको मैं बोलूंगी कि आप अपने गुस्से को शांत रखें और अपने गुस्से प आपको अपने कारेशेतर में विशेश महनत करने की जरूरत होगी इस दोरान आपको महनत के अनुसार अच्छे और बुरे दोनों परिनाम प्राप्त होंगे ऐसे में आपको अपनी महनत को रफ्तार देने की जरुवत है और नए काम को हाथ में लेने से पहले आपको पुरा पारशेत्र या फिर कंपनी बदलने के इच्छुक हैं तो इस कार्रे को साल के पहली या अंतिम महिने में करना आपके लिए बहतर साबित होगा आपको मैं सला दूंगी कि आप अपने सहीयोगियों और जो आपके साथ काम करते हैं उनके साथ इस वर्ष आप अच्छे संबंद बनाए रखें आईए बात करते हैं मकर शिक्षा राशीफल 2022 के बारे में इस साल आप अपने मन को आपको एकग्रत करने की जर्वत है किसी गलत संगत से आपको अपना समय बरबाद नहीं करना है आपको सिर्फ अपने पढ़ाई पर ध्यान देने की जर्वत है विदेश जा अपने भार पढ़ने की उस पे मिलेंगे जो चात्र शिक्षा की त्यारी कर रहे हैं उनको अच्छे परेनाम शिरुवात में ही देखने को मिल जाएंगे आईए बात करते हैं मकर वाहन और संपती राशीफल 2022 के बारे में मकर राशी के जातकों को अपने आर्थिक जीवन में कम अनुकूल फल प्राप्त होंगे साल की शिरुवात आपके लिए अच्छी नहीं होगी क्योंकि इस दरान आपको खर्चों में व्रिद्धी होगी ऐसे में जितना संभव हो सके आप रणिती और योजना के अनुसार ही अपना धन खर्च करें ग्रहों के अनुसार इस वर्ष की शिरुवात में आप नए आय के स्ट्रोट ढूनने में सफल रह सकते हैं और साथ ही आप इस दरान कई महंगी वस्तुवों को खरीज सकते हैं या फिर उन चीजों में निवेश कर सकते हैं जैसे कि आपकी संपती, ज जीवन रतीत करते दिखाई देंगे, इस वर्ष आपकी सेहत पर पॉजटिव एनर्जी जो हैं वो सही रहेंगी, किसी पुराने रोग से अगर आप युक्त हैं तो उससे भी आपको मुक्ती मिलेगी, हाला कि वर्ष की शुरुवात में कुछ परिशानी हो सकती है, साल की श इतना संबत हो सके, उतना अपने आपको आप तनाफ से मुक्त रखें, आईए बात करते हैं मकर राशीफल 2022 जोतिश उपाय के बारे में, आपकी राशी शनी की सारे सती से प्रभावित है, इसलिए वर्ष भर पीपल के पेड में या फिर शनी मंदिर में आप सरसो का दीपक हर शनीवार को जलाएं, शनीवार और मंगलवार को आप हनुमान जी के मंदिर में धर्शन करें और हनुमान 40 का पाट करें, साथ में सुन्दर कांट का भी पाट करें, इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए आप 2022 में अपना नया कदम रखें और आने वाले साल का पूरा- पूरा फाइदा उठाए इसी के साथ मैं आशा करती हूं कि आप सभी के लिए 2022 धे सारी खुश्या लेकर आए मैं आप से फिर मिलूंगी अगली वीडियो में जिसमें हम जानेंगे कुम राशीफल 2022 के बारे में तब तक के लिए जुड़े रहें मेरे साथ खुश रहें मुस् समें पर मिलती रहें like and share this video do not forget to subscribe to my channel my name is Megha Gohel I am an astrologer, numerologist, past life therapist, vaastu and feng shui expert, tarot card reader, psychic healer and a life coach, angels love for everyone, atma namaste